पट्टी में कुछ लोग ख़़े दे जो एक दम से गुम्मे चलाने लगे उसमें मेरा सरभी फट रधा दा और यह मेरा सर भी फट रधा दा उसमें उस गुम्में लोग न कि आज उनकी मदद से हम लोग को इतनी हम लोग बचे हुए हैं और आगे भी को चाहते हैं कि हम लोग के उपर हाथ रखे रहे हुए तो दुगान बढ़ाते बढ़ाते एक दम से बंद करके भागे उसके वाद तमाम गुम्मे पत्सर चलने लगे हैं जिल में नमस्कार स्वागत आप सभी का हेड्लाइन से इंडिया पर मेरा नाम है विनोश शर्मा और मैं इस वक्त ग्राउंड जीरो पर मौजूद हूँ जहां पर जुमे की नवाद अता करने के बाद इसी सड़क से मेरे ठीक सामने की तरफ आप ये सड़क देख रहे हैं इसी चौड़ी सड़क से एक मौब एक भीड आई और उस भीड ने यहाँ पर जबड़ जस्ती दुकानों को बंद करवाने की कोशिश करी और उसके बाद जिन लोगों ने दुकान बंद नहीं करी उनसे मारपीट की दंगा भड़काने की साजिस रची गई हाला कि पुलिस परशासर ने उस साजिस को नाकाम कर दिया लेकिन जो भीड आई थी उसका पूरी तरीके से तैयारी थी ठेलियों पर रिक्षे में कहा जा रहा है कि पत्थर भर भरके वो लोग लेकर आए थे आप एक वीडियो लगातर वाइरल हो रहा है उस वीडियो में क ये सामने एक बोड लगा हुआ है जो कि यहां के माननी है खालिद जो कि यहां के माननी है सलिल विशनोई का बोड है और ये वो जगा है और ये वो देख सकते हैं और ये वो शटर है ये वो दुकाने हैं जिनको तोडने का परियास किया गया शटर को तोडने का परियास किय लेकिन उन लोगों को ये नहीं पता था कि यहां पर तीसरी नजर आपको देख रही है जब उनको ये पता लगा कि ये तीसरी नजर यानि की CCTV कैमरा यहां पर लगा हुआ है तो उन उब्दरवियों ने इस कैमरे को तोड़ने की कोशिश की गई बिलकूल बकाइदा इस कैमरे को तोड़ते हुए वीडियो भी नज़र आ रही है और उन लोगों की शकले भी नज़र आ रही है हाला कि 40 जो ऐसे लोग हैं संदिक्द हैं उनको पुलिस परशासन ने बंद कर उनकी पोस्टर लगाए है एक CCTV कैमरा वो देख रहे हैं यहां पर यह CCTV कैमरा लगा हुआ है इनी CCTV कैमरे को तोड़ते हुए भी कुछ लोगों की उपद्रवियों की जो तस्वीर है वो सामने नज़र आ रही है या कुछ लोग दुकंदार मेरे साथ है क्या नाम है सर मेरा नाम अनिल कुमार है कुमार जी हजार तो तीन हजार लोग होंगे और काली पट्टी पान के नमाज बाच पढ़के जो भी निकले उधर से बिलकुल इत्ती भीडती की आदमी देख के ही धर जाए और उधर से जैसे वहां सामने अली रोट से इधर फाने हैं आप हम लोगों से हवाल लगाने लगे यह कि यह मलब किया करने आएं और कई रहें इतनी देयर में पीछे गाली अगरा बगने लगेए और उसकूश पठी मे कुछ लोगख खड़ दे जो एकदम से घुम्मय चलने लगे उस्पिर और ये यह मेरा सरी फड़ और प्र जो चलाया था ख़ग और यह पायर फाधा यह न कि लगवा रखे मैंने और इस सर में भी टाके लगवा हैं एक दम से भाया आज भी इसा कभी इसा नहीं हुआ जो हम लोग बिल्कुल बहुत चक्के रहे गए आप अनील नाम है आपका अनील जी आपके सर में टूपी उटाइए जरा ये आपके सर में वहां से किसी ने आपको पता ही नहीं लगा क्या हुआ है चाहना कि लोग ने आईसा किया कि बताने चकते कि इतना गुम्मा चलाया इतना गुम्मा चलाया कि और भागने लगे लोग मतलब क्या हुआ कि बगवा नहीं जाने जाने जान बच गई एक तरीकता है यही आप मन आये कि हम लोग ज साथ है साइकिल के तो उस टाइब के लोग इस पे पूरा नजर रखे हुए हैं वो कहते हैं कि इस हाथे को भी टार्गेट बना के इसको खाली कराओ यही एक टुकड़ा बचा हुआ है जिससे कि हम लोग कबर करेंगे काफी मुसंदमान लोगों का जो भी अपना एक मकसद हो बगवान जानता है वो तो मगर ऐसा कभी नहीं हो सकता है इन लोग की यह स्कीम बिलकुल फेल हो जाएगी आद ने हम 40 साल जो भी हमारी उमर है जबसे मैं यही देखता चला आ रहा हूं बच्पने से कि जित्ती बार भी इन लोगों ने कोसिस करी मगर नाक्याम में आ रहा ह है कि जो चफर हयात हाश्मी है उनकी बीवी कह रही है कि भाई मेरे पती को निर्दोष फसाया गया ऐसा कुछ भी नहीं है कुछ भी उनके खिलाब मिला होगा तब हिसे सरकार नोगों को का कहेंगे योगी सरकार पर भरूसा आप लोगों को है हम लोग हिए बगऌन है उन्हीं की सज़ते साया में जी रहे हैं हम लोग तो चाहते हैं ऐसी सरकार बगऌन उपर वाला इसे लोगanic बहुत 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 वंर बढ़ा है कि हमारा देश को हमारी धर्म को हमारे हुंदुत को हमारे चंदे दु刃ते को सुरुच्छा रिखिए ऐसे लोक चाहते बार बार आएं क्या लगता है अगर सरकार में योगी होते तयानात नाथ नहीं होते попроб ? लगता है सरकार ने जो कदम उठाया बुल्डोजर की बात चल लिया पोश्टर लगवा दिया सडकों पर ? बिलकूल अच्छा गिया बिलकूल ! बहुत बहुत अच्छा किया है। कि झाये इस को है प्त्फर हुग लिए अब।न का attach इसको का उप waiver Sab sexe उन्हा रहा है। पूरा प्लान करके किया गया था ठाबănों गश्जाब प्लैस बनाे देजा जहां पे लोगों ने चुपा-ठाए था यह उन्हीं साथ में चलें और बाकाइदा रुमाल रुमाल से सब कपड़ा बांद के लोग चलें क्या है इसा प्लान तो है कल को तुम कहते थे कि मास्क हमारे लिए कुछ नहीं है यह सब बेकूप की बाते तो रुमाल क्यों बांद के आप लोग चल लाए दिवाई कौन सा करोना चल सब्सक्राण से आए ना यहीं हमारा कहना लगता है इश्वर का सुपर उजार कर रहे हैं कि कोई हम लोग बज यही हुआ कि योगी सरकार में हम लोगों को बहुत बहुत धन्वात देते हैं कि आज उनकी मदद से हम लोगों को इतनी हम लोग बचे हुए और आगे भी को चा कर सकते हैं और वाग पड़े तो ज्यान तो भचानी पड़े हुआ जारोग्हाने बताई आप क्या कर सकते हैं कि सोची समझी साजिस भी साजिस ही है एक जलूस को यह दंगा के रूप दे दिया तो साजिस तो थी बिल्कुल जाहरे दे लोग अब क्या मालूब उनके मकस्द क्या था भाई क्या बता सकते यहांł वे वाई कुछ नहीं इसके भारें बता सकते हैं वे दो इसजिसे प्यान आ रहा रहा है तौन में दर है भिलकुल तो रहे गा जब यह बयान बाजी नहीं बंदो कि तब तक दर आदमी डरा हुआ हरा आदमी डरा हुआ दुकंदारी तो सब फराब हो चुकी कुछ नहीं बचा शटर खोलो बैठरो दुन बर यह बयान बढ़ाते बढ़ाते एकदम से बंद करके भागे उसके वाद तमाम गुमें पथर चलने लगे जिल में पथर यह लोग लेकर आए थे सड़क से उठाकर मारे थेले पे पस्थर लेकर आए थेले पर पस्थर था पत्थर जो है ठेले के उपर लेके ही आए थे पत्थर यह इतने खटा ठेले पे कैसे आएंगे ठेले पत्थर लेके आएंगे क्या थी इनकी मंचा यहां से आप हिंदू को भगा दिया जाए यहां से दुकानों को खाज जराजा है पत्थर चलाते हुए जो पोस्टर लगे है तो इसमें गलत सब पुलिस ने लगा एक है और वाइसे भी वीडियो जो बना है जो वीडियो बने हैं क्यांकि गलत हैं क्या जै अचानक से भीड आ गई थी उसने उन्होंने बोला दुकाने बन करने के लिए बोला जबते हम दुकाने बढ़ाएं लगे इद्धम से कहां से पत्थर चलने के मालूमी ने पड़ा हम लोग शटर बन करके निकल गया थे घर हम लोग उसके बाद जो है वो कैमरे बने जर आया है अधर नहीं आई थी उस तरफ आई थी लेकिन कभी भी हम लोग ने तो अपने आप से तो कभी एक पथर नहीं उठा के फेका जब भी बावाल हुआ जवजश्ती का है तो उनी लोग तरफ से स्टार्ट होता है इसलिए हम तो यह कहेंगे कि यह पूरी सुन्योजित तईके से है तो साजिस्ती इसमें हम लोग है तो कभी भी यह नहीं होता कि हम लोग पहल करें अब भाई बचाओ के लिए हम लोग को कुछ ना कुछ करना पड़े गा ही अब उनलोग आ रहें तो हम लोग हाल लेके खड़े नहीं रहेंगे अब जब रश्ती अगर आप हमें आप भाई है तो उत्तेजीत करो कि कुछ ना क्या रही थी भीडू है तो हाथे के अंदर घुसना चाहा रहे ही ती कुल मिला के कि जितना ज्यादा स्यादा हो नुक्सान करें यहां का बाकी है तो मिनी पाकिस्तान बनाना जायते हैं लेकिन हम यह भी कहेंगे कि समाज में हलत एक एक आप्मी होता है सब ये नहीं करना चाहते है होता गया है कि अब समाज पांचों लिए बरावल नहीं होती है अब जिनके पास काम नहीं है तो उनके पास यहीं एक काम है यानि कि एक तरीके दर धहशत फैलाना चाहते हैं कि धहशत फैले और यहां से जो लोग हैं वो जो हिंदू परिवार यहां रहे रहे हैं हाते वारे पलायन कर जाएं भाग जाएं बिल्कुल और तो भीया इसमें फत्वा भी बहुत जाहिर कर दिया जाता है कि इन दुकानों से समान ना खरीदें लेकिन ये चीज़ कभी हिंदू में नहीं चीज़ आई है अगर ये ही चीज़ हिंदू पच जाहिर करे कि इन इन मुसल्मानों भाईयों से समान ना खरीदा जाए तो फिर ये होगा कि ये गलत है ये गलत कर रहा है और बगहर दोनों पच के कभी कोई वैपार भी नहीं हो सकता है लेकिन ये चीज़ जो अलपसंख्यक है उनको कौन बता है कौन समझा है लेकिन यहाँ पर तो अलपसंख्यक क्या आप नजर आ रहा है नहीं यहाँ पर तो प्रित है किसी टाइम में थे वो अलपसंख्यक अब अलपसंख्यक नहीं रहे वो बहुत संक्यक होगा है और इसका यहाँ का अगर देखा जाए दो 4-5 किलो मीटर की रेंज में अलप संक्यक तो हिंदू ही है अगर 5 किलो मीटर के रेंज में आप देखी है हमारे ख्याल से 5-6 आत्मी नहीं निकलेगा हिंदू और बाकी 55 लाग तो मुस्लिम वर्ग ही निकलेगा क्या कहेंगे योगी जी ने तुरंत अक्षन लिया हाँ बिलकुल लिया तुरंत अक्षन अगर अक्षन ना लिया होता तो जो पांच यार दो हजार हिंदू हैं वो भी ना होते और जो हम खड़े होके आज दे रहे हैं बता रहे हैं वो भी ना बता पा रहे होते अख्लेश जी की सरकार होती जश्ट इसका उल्टा हो जाता हम यहां के आदमी है तो जितने सब कवर कर दी जाते जेल में अगर पकड़े भी जाते दो चार पकड़े जाते इस यादा ना पकड़े जाते वीडियो में जो जो आया है वो तो दिखाए जाएगा tell कि योगी को इनको वीडियो में दिख रहा है उन वही तो गरफ्तार हुए बस देख सकते हैं है कि युद्ध में इस वक्त ग्राउंड मौजूद हूं व्या पारियों से हमने बातचीत करी क्योंकि अप दुकाने खुलना शुरू हो गई है हाला कि थोड़ा निराश जरूर है क्योंकि जो व्यापार हुआ करता था वो लोग व्यापार जो लेने आते थे समान वो थोड़ी संख्या थोड़ी सी कम है यानि कि जो दुकंदार दुकान पर बैठे हुए है और जो गरहक आते थे गरहकों की संख्या थोड़ी में कमी आ गई है लेकिन इनका एक बड़ा खु कुछ जो बहु संक्याक लोग है और एक धरम के जो लोग है वो लगातार ये चाहते हैं कि ये जो हाता बना हुआ है ये दरसल है कि यहां पर जो हिंदूों की आबादी है वो कम हो गई है और मुस्लिमों की संक्या बढ़ गई है तो ये लोग ये चाहते हैं कि हाता के अंदर जो लोग रह रहे हैं, उनको भी यहां से निकाला जाए, किसी ना करीड किसी तरीके से साथे को खाली कराया जाए, लेकिन इस मॉब को, इस लिंचिंग जो मॉब आई थी, जो लोग आए थे, पुलिस ने उनको ग्रफतार कर लिया, जिसकी वीडियो वारल हो रही है, पुलिस पर गरफतारी भी की जा रही है ऐसे लोगों को जेल भी भेजा जा रहा है कैमरामेन तुशार के साथ विनोश शर्मा हेडलाइन सिंडिया के लिए कानपुर से